प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 26 अर्थालंकार के द्वितीय भाग का अध्ययन करेंगे। अलंकारों के संदर्भ में आपसे पूर्व में चर्चा हुई है। अलंकार किसे कहते हैं? अलंकरोति इति अलंकारः, जो काव्य की शोभा को बढ़ाए उसे अलंकार कहते हैं। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। वो अलंकार कौन से हैं? अनुप्रास आदि जो अलंकार हैं वह शब्दालंकार हैं और उपमा, रूपक आदि जो अलंकार हैं ये अर्थालंकार हैं। पुनः जिस प्रकार से शरीर की शोभा अलंकारों के माध्यम से शरीर की शोभा बढ़ती है, हार आदि पहनने से शरीर की शोभा होती है, उसी प्रकार से काव्य की जो शोभा है वह इन्हीं शब्दालंकारों और अर्थालंकारों से होती है। अर्थालंकार के विवेचन के प्रसंग में हमने उपमा, रूपक आदि अर्थालंकारों का अध्ययन कर चुके हैं। प्रस्तुत पाठ में हम अन्य अर्थालंकारों का अध्ययन करेंगे। दृष्टांत अलंकार। दृष्टांत अलंकार का लक्षण है दृष्टांतस्तु सधर्मस्य वस्तुनः प्रतिबिंबिनम, अर्थात प्रतिबिंब का जो है बिंब भाव जो है, बिंब प्रतिबिंब भाव है, किसका? सधर्मस्य वस्तुनः, समान धर्मों से युक्त वस्तुओं का जो बिंब प्रतिबिंब भाव है वह दृष्टांत अलंकार होता है। इसके लक्षण को देखते हैं तो कह रहे हैं दृष्टांतस्तु सधर्मस्य, सधर्मस्य वस्तुनः सधर्मस्य, वस्तुओं का, किन वस्तुओं का? जो उपमेय और उपमान आदि हैं, इन वस्तुओं में जो समान धर्मिता है उनका बिंब प्रतिबिंब भाव ही दृष्टांत अलंकार होता है। तो कह रहे हैं जहां समान धर्मों से युक्त वाक्यार्थों अर्थात उपमेय और उपमान में बिंब प्रतिबिंब भाव की स्थापना की जाती है वहां दृष्टांत अलंकार होता है। अब यह दृष्टांत साधर्म्य और वैधर्म्य के भेद से दो प्रकार का होता है, अर्थात समानता और विधर्मिता के आधार पे इस दृष्टांत अलंकार के दो भेद होते हैं। दृष्टांत अलंकार के उदाहरण को देखते हैं। एक सुंदर उदाहरण है, अविदित गुणापि सत्कवि भीड़िति ही कर्णेषु वमति मधुधाराम अनधिगत परिमलापि ही हरत दिशम मालती माला।
यह जो उदाहरण है, इसमें कहा गया है कि किसी अच्छे कवि की सुक्ति सत कवि भणिति ही, किसी अच्छे कवि की सुक्ति चाहे उसके गुणों की अविदित गुणापि, उसके गुणों की परख हुई हो या न हुई हो, कर्णेषु मधुधाराम वमति, वह सुनने वालों के कानों में मधुधारा को, मधुर वचनों को, मधुर ध्वनि को वमति बरसाया करती है। अर्थात किसी अच्छे कवि की जो अच्छी बातें हैं, सुक्ति है, चाहे उसके गुणों की परख हुई हो उस व्यक्ति की या न हुई हो, लेकिन सुनने वालों के कानों में उसके जो मधुर वचन है वह उनके कानों में मधुर धार बरसाया करती है। क्योंकि अनधिगत परिमलाप ही हरत दिशम मालती माला, ये सामान्य धर्म है। अब इसकी जो प्रतिबिंब भाव को दिखलाया गया है, क्योंकि मालती माला, मालती की जो माला है, मालती एक पुष्प है, बहुत ही सुंदर उसका सुगंध होता है, क्योंकि मालती की माला चाहे उसके गंध पहचान में आए या न आए, देखने वालों की दृष्टि को अपनी ओर बरबस खींच ही लिया करती है। जब आप किसी सुगंध को सूंघे रहते हैं, उसका आप अनुभव किए रहते हैं, तो आप बतला पाते हैं कि ये इस पुष्प का गंध है। लेकिन कई पुष्प ऐसे होते हैं जिनको आप केवल देखने से ही उसकी सुंदरता को देख कर, कर ही उसके गंध को महसूस करने लगते हैं कि यह अवश्य ही अगर सुंदर है तो अवश्य ही यह सुगंधित भी होगा। तो यहाँ पर मालती की माला से कवि की तुलना की गई है और उसके सुगंध की तुलना उस कवि के गुणों से की गई है। तो इसमें बिंब प्रतिबिंब भाव है कि किसी अच्छे कवि की जो सुक्ति है, चाहे उसके गुणों की परख हुई हो या ना हुई हो, सुनने वालों के कानों में वह मधुधार बरसाया करती है। क्योंकि मालती की माला, जो मालती पुष्प है उसकी माला, उसके गंध चाहे पहचान में आए या न आए, देखने वालों की दृष्टि को अपनी ओर बरबस खींच ही लिया करती है। यहाँ पे जो बिंब प्रतिबिंब भाव है, उपमेय में उपमान की जो बिंब प्रतिबिंबता है, वह इस अलंकार में दिखलाई पड़ता है कि बिंब प्रतिबिंब भाव के कारण ही उपमेय में उपमान की बिंब प्रतिबिंबता दिखलाई गई है। अगले अलंकार की तरफ बढ़ते हैं। अगला अलंकार है समासोक्ति अलंकार। समासोक्ति ही इसका लक्षण है, समासोक्ति ही समैर्यत्र कार्यलिंग विशेषणैः।
व्यवहार समारोपः प्रस्तुतेन्यस्य वस्तुनः, अर्थात जहाँ प्रस्तुत और अप्रस्तुत वस्तु में, काव्यशास्त्र में उपमेय और उपमान के लिए कई पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग होता है, जैसे उपमेय उपमान, प्रस्तुत अप्रस्तुत, प्रकृत अप्रकृत। ये जो पर्यायवाची शब्द हैं यह मूलतः उपमेय और उपमान के लिए ही प्रयोग किया जाता है। प्रस्तुत लक्षण में उपमेय और उपमान के स्थान पर प्रस्तुत और अप्रस्तुत का पर्यायवाची पद का प्रयोग किया गया है। तो समासोक्ति ही समैर्यत्र कार्यलिंग विशेषणैः व्यवहार समारोपः प्रस्तुतेन्यस्य वस्तुनः, अर्थात जहाँ प्रस्तुत और अप्रस्तुत वस्तु में समान रूप से अन्वित होने वाले कार्य, लिंग और विशेषणों से प्रस्तुत वस्तु में अप्रस्तुत वस्तु के व्यवहार का सम्यक आरोप या अभेद ज्ञान होता है, वहाँ समासोक्ति नामक अलंकार होता है। समासोक्ति अलंकार की जो विशेषता है कि इसमें शब्द का आरोप नहीं होता है, बल्कि इसमें उपमेय में उपमान के व्यवहार का आरोप होता है। तो अब व्यवहार के आरोप से तात्पर्य है कि उनके द्वारा किए गए जो आपसी व्यवहार हैं उसमें अभेद ज्ञान की प्रतीति होती है। तो इसका जो सामान्य लक्षण है वो यही है कि उपमेय में उपमान के व्यवहार का जहाँ आरोप हो या अभेद ज्ञान हो वहाँ समासोक्ति अलंकार होता है। इसके उदाहरण को देखते हैं। इसका उदाहरण है, असमाप्त जिगीषस्य स्त्री चिंता का मनस्विनः अनाक्रम्य जगत कृत्स्नम नो संध्याम भजते रवि। कह रहे हैं जिसकी विजय अभिलाषा असमाप्त जिगीषस्य, जिगीषस्य अर्थात जिसकी जीतने की इच्छा, जीतने की विजय की अभिलाषा जिसकी न समाप्त हुई हो, असमाप्त अर्थात न समाप्त इति असमाप्त, नए समास हुआ इसमें, जिसके विजय की अभिलाषा समाप्त नहीं हुई हो अर्थात पूर्ण नहीं हुई है, ऐसे मनस्वी मनुष्य को मनस्विनः स्त्री चिंता का, ऐसे मनस्वी मनुष्य को स्त्री चिंता कैसी। जो मनस्वी व्यक्ति होते हैं जब तक वह अपने विजय की अभिलाषा, अपने कार्य को पूर्ण नहीं कर कर लेते हैं तब तक उन्हें स्त्री चिंता क्यों होती है, उन्हें स्त्री चिंता नहीं होती है। इसलिए कहा गया है स्त्री चिंता का मनस्विनः, ऐसे मनस्वी मनुष्य को स्त्री चिंता क्या, अर्थात उन्हें कि, किसी भी प्रकार से स्त्री की चिंता नहीं होती है। इसके उदाहरण के रूप में क्या बोल रहे हैं, इसका जो उदाहरण दिया गया, इसकी जो तुलना की गई वह है अनाक्रम्य जगत कृत्स्नम नो संध्याम भजते रवि। अर्थात रवि ही जो सूर्य है वह जगत कृत्स्नम अनाक्रम्य, जब तक सूर्यदेव संपूर्ण संसार को आक्रांत किए बिना नो संध्याम भजते रवि, वो संध्या का सेवन नहीं करते हैं। कभी आपने ऐसा नहीं देखा है कि सूर्य सूर्योदय हुए और तत्क्षण वह संध्या को प्राप्त हो गए या सूर्यास्त हो गए। नहीं, वह संपूर्ण जगत पर पहले अपनी पताका फहराते हैं। पताका से तात्पर्य है संपूर्ण जगत को वह पहले प्रकाशित करते हैं और उनको आच्छादित करने के बाद, अर्थात अपने कार्य को पूर्ण कर लेने के बाद ही वह संध्या रूपी नायिका को, यहाँ जो शाम का समय है, जो संध्या का समय है, उसकी तुलना, उसकी जो तुलना की गई है वह नायिका से की गई है। तो यहाँ सूर्य रूपी नायक अप, संपूर्ण संसार को अपने किरणों से आच्छादित करने के बाद ही संध्या रूपी नायिका से मिलते हैं, अर्थात बिना अपने कार्य को किए वो संध्या से नहीं मिलते हैं, शाम से उनकी मुलाकात नहीं होती है। वैसे ही जो मनस्वी व्यक्ति हैं वो अपने काम जब तक पूर्ण नहीं करते हैं तब तक वह अपने पत्नी या अपने प्रेमी से नहीं मिलते हैं, अपनी प्रेमिका से नहीं मिलते हैं। तो यहाँ मनस्वी व्यक्तियों की तुलना किससे की गई है? सूर्य से की गई है। और जो स्त्री चिंता है उसकी तुलना किससे की गई है? वह की गई है संध्या से की गई है। तो यहाँ सूर्य और संध्या में नायक और नायिका के व्यवहार का आरोप होने से, कि नायक का जो व्यवहार है कि जब तक वह अपना कार्य पूर्ण नहीं करेगा वह समागम नहीं करेगा, वह मिलेगा नहीं, उसको मिलने की कोई चिंता नहीं है। उसी प्रकार वह उस व्यवहार का आरोप किसमें करते हैं? सूर्य में करते हैं कि सूर्य भी जब तक संपूर्ण जगत को अपने किरणों से आक्रांत नहीं कर देते हैं, छा नहीं लेते हैं, उसको आच्छादित नहीं कर देते हैं, तब तक वह संध्या रूपी नायिका से नहीं मिलते हैं। तो यहाँ जो आरोप है वह किसका है? शब्दशः नहीं है, वह उनके किए गए व्यवहार का आरोप है। इसलिए व्यवहार का आरोप होने से ही यहाँ समासोक्ति नामक अलंकार है। अगले अलंकार की तरफ बढ़ते हैं। अगला अलंकार है अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति अलंकार का लक्षण हुआ सिद्धत्वेध्य अध्यवसायस्य अतिशयोक्तिर्निगद्यते। अर्थात अतिशयोक्ति वह अलंकार है जिसे अध्यवसायस्य, अध्यवसाय की सिद्धि की प्रतीति कहा करते हैं। अब अध्यवसाय शब्द क्या है? अध्यवसाय से तात्पर्य है विषय अर्थात उपमेय के निगरण पूर्वक उसके साथ विषयी अर्थात उपमान की अभेद प्रतीति, प्रतिपत्ति। यहाँ भी उपमेय और उपमान के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया गया है? विषय और विषयी। विषय से तात्पर्य है उपमेय और विषयी से तात्पर्य है उपमान। उपमेय और उपमान के लिए पूर्व में भी बतलाया गया, कई अन्य समानार्थक पदों का प्रयोग किया जाता है। तो कह रहे हैं जहाँ उपमेय में उपमान के द्वारा उपमेय उपमेय का निगरण कर लिया जाए, निगरण मतलब उपमेय को हटाकर उपमान की ही स्थापना हो जाती है, अध्यवसाय हो जाता है, वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। अतिशयोक्ति में क्या है कि उपमान ही जो है वही सब कुछ होता है, उसकी और उपमेय में अभेद प्रतीति पता ही नहीं चलता है कि कौन उपमेय है कौन उपमान है। उपमेय को ही उपमान मान लिया जाता है, उपमान को ही उपमेय मान लिया जाता है। तो यह जो अभेद प्रतीति है, यह अभेद प्रतीति ही अतिशयोक्ति अलंकार में दिखलाई पड़ता है। तो जो अध्यवसाय है, अध्यवसाय से तात्पर्य ही है निगरण। किसका निगरण? उपमेयस्य, उपमेय का निगरण। किसके द्वारा किया जा रहा है? उपमान के द्वारा। अर्थात उपमान के द्वारा उपमेय का निगरण के साथ ही जो अभेद प्रतीति होती है वह अतिशयोक्ति अलंकार कहलाता है। अतिशयोक्ति अलंकार का जो उदाहरण है, बहुत ही सुंदर उदाहरण है कि कथम उपरि कलापिनः कलापो विलसति तस्य तलेष्टमिंदुखंडनम कुवलय युगलम ततो विलोलम तिलकुसुमम तदथः प्रवालमस्मात्। इस पद्य में किसी नायिका का वर्णन करते हुए कोई कवि कहता है कि मोर के ऊपर उसका पुच्छ कैसे सुशोभित हो रहा है। कथम उपरि कलापिनः कलापो विलसति। कलापिनः कहते हैं मोर को, और उसका कलापा जो होता है उसके सिर पर, मोर के सिर पे जो पुच्छ के समान जो निकले रहते हैं तीन, उसी के लिए कोई कवि किसी नायिका के वर्णन में कह रहा है कि आप इसमें देखेंगे कि यहाँ नायिका का शब्दशः नाम नहीं लिया गया है, लेकिन उसके सारे अंगों का वर्णन इस मोर के माध्यम से किया गया है। तो कह रहे हैं कथम उपरि कलापिनः कलापो विलसति।
कि कलापिनः उपरि, मोर के ऊपर उसका जो कलापह, उसका पुक्ष कथम विलसति, कैसे सुशोभित हो रहा है। तस्य तलेष्टमीन्दु खंडनम, और उस मोर के पुच्छ के नीचे अष्टमी का चंद्रखंड कैसे दिख रहा है। तलेष्टमी, तले अर्थात उस मोर के पूंछ के नीचे, अर्थात उसका जो सिर पे जो उसके पंख होते हैं, उस पंख के नीचे का जो भाग है उसकी तुलना उसने किससे की गई है? अष्टमी का चंद्रखंड कैसे। अष्टमी इंदुखंडम, अष्टमिंदुखंडम, अष्टमी का इंदु अर्थात चंद्रमा का खंडनम मतलब खंड, कि उसके मोर के जो नीचे का भाग है, मोर के पुच्छ के नीचे का जो भाग है वो अष्टमी के चंद्रखंड के समान कैसे दिखाई दे रहा है। कुवलय युगलम ततो विलोलम, और उसके कुवलय युगलम तथा उस अष्टमी के चंद्रखंड के नीचे यह दो नील कमल, कुवलय युगलम, कुवलय कहते हैं कमल को, और कमल के युगल, कमल युगलम, कुवलय युगलम ततो विलोलम, अर्थात उस चंद्रखंड के नीचे यह दो नील कमल कैसे। अतिल कुसुमम ततधः प्रवाल मस्मात, और उन दो कमलों के नीचे तिल का मूंग कैसे, और तिल कुसुम के नीचे मूंगा अथवा वह नवीन पल्लव कैसे। अर्थात इस श्लोक को जब आप पढ़ेंगे तो आपको यह प्रतीत होगा कि इसमें मोर के जो कुवलय है, जो कलापिन है, जो मोर है, उस मोर की शोभा को, उसके मुख की शोभा को बतलाया गया है। शरीर के अन्य अंगों की शोभा को नहीं, अपितु केवल मुख की शोभा को बतलाया गया है। और उसकी तुलना किससे की गई है? नायिका से की गई है। प्रस्तुत श्लोक में नायिका का जो तुलना की गई है वह किससे की गई है? मोर से की गई है। लेकिन जब आप इस श्लोक का अध्ययन करेंगे तो देखेंगे कि इस श्लोक में कहीं भी नायिका का उल्लेख नहीं है, अपितु उपमान के द्वारा ही उपमेय, उपमान अर्थात उस तुलना किससे की गई है नायिका की? मोर से की गई है, तो मोर उपमान हुआ। तो उपमान के द्वारा ही उपमेय का वर्णन किया गया है, और वह उपमेय क्या है उसका निगरण कर किया जा चुका है। किसके माध्यम से? उपमान के माध्यम से। तो यहाँ नायिका उपमेय है। अब हम दोनों की तुलना करेंगे कैसे उपमान ने उपमेय का निगरण किया। तो प्रस्तुत श्लोक में नायिका के केश पास को, नायिका के किसी स्त्री के नायिका के केशों को, उसके बालों की तुलना किससे की गई है? मोर के पुच्छ से की गई है। मोर के सिर पर जो उसके पुच्छ बने होते हैं उसकी तुलना नायिका के केशों से की गई है। कपाल को अष्टमी का चंद्रखंड कहा गया है।
मोर का जो मस्तक है, उसकी तुलना नायिका के मस्तक से की गई है। नायिका के मस्तक से की गई है, जैसे कपाल की तुलना किससे की गई है? अष्टमी का चंद्रखंड। तो नायिका के मस्तक को भी अष्टमी का चंद्रखंड माना गया है। मयूर के, मोर के जो दो नेत्रों की तुलना की गई है, दो नेत्रों की तुलना किससे की गई है? नील कमल से, अर्थात नायिका के दोनों नेत्रों से उसके तुलना की गई है। उसके नाक की तुलना तिल पुष्प से की गई है। मयूर के नाक की तुलना, उसके नासिका की तुलना तिल पुष्प से की गई है। अर्थात जो मयूर का तिल पुष्प है, वह नायिका के नासिका से उसके तुलना की गई है। और उसका जो प्रवाल भाग है, मयूर का जो प्रवाल भाग की तुलना, वह नायिका के ओष्ठ से की गई है। प्रवाल अर्थ होता है, प्रवाल रक्तवर्णी होता है, इसलिए नायिका के ओष्ठ की तुलना रक्तवर्णी से की गई है। यहाँ यह जो विशेषणीय विशेष बात है, वह यही है कि प्रत्येक वाक्य में उपमेय को शब्द से नहीं कहा गया है। पूर्व में भी बतलाया गया कि उपमेय को शब्दशः नहीं कहा गया है, नायिका के किसी अंग का वर्णन नहीं किया गया है। उपमेय को शब्द से न कहकर किया गया जो उपमान विषयक आरोप है, वही निगृह्याध्य अवसान कहा गया है, वही निगरण कहा गया है। इसीलिए प्रस्तुत उदाहरण में अतिशयोक्ति का सुंदर विवेचन किया गया है। प्रस्तुत अध्याय में हमने अर्थालंकारों के अंतर्गत उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, दृष्टांत अलंकार, समासोक्ति अलंकार और अतिशयोक्ति आदि अलंकारों का हमने वर्णन किया। धन्यवाद।